जय माता दी मित्रों, मेरा नाम है पंडित प्रकाश जोशी। स्वागत है मेरे YouTube channel Astro aaj में। मित्रों, आज हम चर्चा करने वाले हैं मीन राशि वाले जातक और जातिकाओं के राशिफल के बारे में, कैसी होगी उनकी धन की, उनके व्यापार की, उनके काम की स्थिति, उनके दाम्पत्य सुख की स्थिति, उनके प्रेम की स्थिति, इसके बारे में डिटेल में चर्चा करेंगे। मित्रों, सबसे पहले मैं ये बताना चाहूँगा, ये जो राशिफल है ये आपकी कुंडली की चंद्र राशि पे निर्भर करता है और आपकी नाम राशि से अगर आप ये राशिफल देखेंगे तो आपको लगेगा। अब बात कर लेते हैं इम्पोर्टेंट सूचना के ऊपर। जैसा कि मित्रों आप जानते हैं कि लॉकडाउन चल रहा है, पूरे वर्ल्ड के अंदर लॉकडाउन चल रहा है, जिस कारण से जितने भी मीन राशि वाले हैं उनके काम रुक गए। धन आना था धन रुक गया है, काम में पद प्रमोशन होना था वो रुक गया है, नई नौकरी लगनी थी वो रुक गया है, व्यापार नया शुरू करना था वो रुक गया है। तो जो रुका हुआ काम है दोबारा, जैसा कि लॉकडाउन अब खुल चुका है, कई जगह पे खुल चुका है, लेकिन काम की स्थिति अच्छी नहीं हो पाई है। इसके लिए एक Astro aaj की टीम ने एक यंत्र आपको दिया है। ये विघ्न को विनाश करने वाला यंत्र है। इसको आपको क्या करना है, जैसा कि आपने देखा है कोरे कागज पे आपको इसको सर्कल बना के इसके अंदर जो अंक लिखे उस तरह से आपको लिखने और इसको कोशिश करें कि आप जो है इस यंत्र को अपने पास भी कैरी कर सकते हैं, अपने सिराने के नीचे भी रख सकते हैं, लेकिन इसको लेफ्ट साइड में रखना है तो ये यंत्र एक्टिवेट होगा और अच्छा काम करेगा। यानी आप अपने साथ में आप कोई कोई काम में जा रहे हैं, आप नौकरी पे जा रहे हैं या आप यात्रा कर रहे हैं, तो आप अपने शरीर में लेफ्ट साइड की पॉकेट में इसको रखेंगे तो ये एक्टिवेट होगा। अगर आपने राइट में रख दिया तो ये एक्टिवेट नहीं होगा, इसलिए लेफ्ट में रखना है। ये इसी तरह से आप सिरहाने के नीचे आप रखते हैं तो इसको लेफ्ट साइड में आप बेड के लेफ्ट साइड में रखेंगे तो ये एक्टिवेट होगा। ये यंत्र जो है ब्रह्मांडीय ऊर्जा यानी पॉजिटिव ऊर्जा को एक्टिवेट कर देता है, जो लॉकडाउन के कारण हो सकता है कि आपकी बाधित हो गई हो। तो इसको यंत्र को बना के आप इसको रखें, इसका प्रभाव बहुत लोगों को, को पहले ही दिन मिल जाता है, किसी लोगों को सातवें दिन में मिल जाता है, किसी को पंद्रह दिन में, किसी को एक महीने में इसका रिजल्ट मिल जाता है। तो आप इस यंत्र को बना के अपनी समस्या से निजात पा सकते हैं। अब बात कर लेते हैं को मीन राशि वालों के जून के राशिफल के बारे में। सबसे पहले बात कर लेते हैं उनके स्वास्थ्य के बारे में। स्वास्थ्य के स्वामी हैं गुरु और गुरु लाभ भाव में बैठे हैं, तो इसलिए जून के महीने में थोड़ा आलसपन आपको रहेगा, पेट से संबंधित परेशानी रहेगी, मोटापे से संबंधित परेशानी रहेगी, इसलिए जून के महीने में कोई एक्सरसाइज ज़रूर करें। बाहर नहीं कर सकते तो घर में ज़रूर करें, योगा करें, व्यायाम करें, वो करना बहुत ज़रूरी है। नहीं, नहीं तो आपको एंजाइटी, गैस्ट्रिक ट्रबल जून के महीने में बहुत ज़्यादा रहेगी, इसलिए आपको ये करने की ज़रूरत है। बात कर लेते हैं धन के बारे में। धन के स्वामी है कहीं ना कहीं मंगल, और धन की अगर बात करें तो धन आएगा ज़रूर मीन राशि वालों का, लेकिन आपका खर्चा भी तय है, तो खर्चा बहुत ज़्यादा होने वाला है। यानी कि धन आएगा जून के महीने में और दूसरी तरफ से निकलने के उसके मार्ग भी बने हुए हैं। बात कर लेते हैं परिवार भाव की, तो परिवार भाव में कहीं ना कहीं बुध और बुध और राहु बैठे हुए हैं, तो परिवार भाव में जहाँ तक बात करें तो परिवार में जून के महीने में थोड़ी टेंशन रहने वाली है, खासकर माता पिता के हाथ पैरों में दिक्कत, उनको अगर श्वास की ब्रोंकाइटिस की दिक्कत है, साइनाइटिस की दिक्कत है तो डॉक्टर को ज़रूर दिखाएं। खासकर वो जिनके माँ बाप को ये दिक्कत है, श्वास संबंधी प्रॉब्लम है, तो वो बढ़ जाने वाली है, ऐसे योग नज़र आ रहे हैं। साथ ही साथ आप संतान के बारे में बात करें तो संतान भाव के स्वामी है चंद्रमा, चंद्रमा केंद्र में बैठे हैं, तो कहीं ना कहीं संतान का अच्छा समय नज़र आ रहा है। उनका जो रुका हुआ काम था वो बनेगा, उनको कोई ना कोई संतान को कोई ना कोई खुशखबरी प्राप्त होने वाली है जून के महीने में। बात कर लेते हैं दाम्पत्य जीवन की, तो दाम्पत्य जीवन की बात कर रहे हैं और प्रेमी प्रेमिकाओं के संबंधों की बात कर रहे हैं, तो उसमें पार्टनर से वाद विवाद हो सकता है, पहला चीज़ ये। और किसी बात को लेके पति पत्नी के बीच में, पति और प्रेमी प्रेमिकाओं के बीच में बहुत ज़्यादा नोक झोंक बनी रहेगी जून के महीने में। थोड़ा पार्टनर से थोड़ा सा टेंशन के योग नज़र आ रहे हैं। बात कर लेते हैं काम के बारे में, खासकर नौकरी के बारे में। तो नौकरी के जहाँ तक बात करें तो वहाँ पर कुंभ मीन राशि वालों का स्थान परिवर्तन के योग नज़र आ रहे हैं, नौकरी में कटौती के योग नज़र आ रहे हैं। यदि आप सोच रहे हैं कि नौकरी को स्विच कर दें, क्योंकि संस्थान में कटौती हो रही है, संस्थान में मुझे जो है पोस्ट अलग दे दी गई है, मेरे को स्थानांतरण कर दिया गया है, तो अभी रुके, जून में इस तरह का स्टेप ना लें, नहीं तो आपको बड़ा नुकसान होगा। साथ ही साथ आप व्यापारियों की बात कर लेते हैं तो जो भी मीन राशि वाले व्यापारी है उनको धन का लाभ नज़र आ रहा है, रुका हुआ काम उनका धीरे धीरे बनने लग जाएगा, उन्नति के योग नज़र आ रहे हैं और उन्नति जो होगी वो 20 तारीख के बाद ही होगी। अब बात कर लेते हैं मीन राशि वाले वो जातक और जातिकाएं जो विदेश में रहते हैं, उनके राशिफल के जून का महीना उनके लिए कैसा रहेगा। जून के महीने में गुस्सा बहुत ज़्यादा आने वाला है, नौकरी में टेंशन रहेगी, टेंशन में बहुत सारे काम बिगड़ेंगे, बहुत सी कमिटमेंट आप पूरी नहीं कर पाएंगे, ऐसी स्थितियां नज़र आ रही है। और धन भी आपका अगर जून के महीने में किसी को उधार दे रहे हो, धन कहीं पर निवेश कर रहे हो तो रुक जाने के पूरे योग है, तो जून के महीने में आपको धन किसी को देना नहीं है। तो मित्रों आज के कार्यक्रम में बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त, जय माता दी मित्रों।